नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, भारत के लिए अमेरिका और फ्रांस से एक काफ़ी ज़्यादा बड़ी न्यूज़ सामने निकल करके आई है। तो भारत के लिए अमेरिका और साथ में फ्रांस ने, तो इन दोनों देशों ने एक बड़ा कार्ड चला है, जिससे कि ये मिलिट्री टेक्नोलॉजी को लेकर के भारत को अपनी साइड करना चाहते हैं। तो भारत को लेकर के इन देशों की ये जो जिद है तो इसका भारत के ऊपर एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा और इसका जो इम्पैक्ट है वो भारत के ऊपर पॉजिटिव वे में पड़ने वाला है, क्योंकि इससे आप सबको देखने को मिलेगा कि जो भारतीय Defence इंडस्ट्री है तो उसकी तस्वीर काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बदल जाएगी। और अभी के लिए हमारी जो Defence इंडस्ट्री तेज़ी से ग्रो कर रही है तो उसमें आप सबको इन बड़े बदलाव के बाद एक मैसिव बूम भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों इन दोनों देशों के बीच में ये होड़ लग चुकी है कि कौन सा देश अपनी जो प्राइम टेक्नोलॉजी है वो भारत को जल्द से जल्द और सबसे पहले प्रोवाइड कराता है। क्योंकि दोस्तों दोनों देशों ने अपनी स्टेट ऑफ द आर्ट और साथ में इनके पास जो प्राइम टेक्नोलॉजी है तो उसे भारत को देने के लिए यहाँ पर ऐलान कर दिया है। और ख़ुद हमारे जो रक्षा मंत्री जी है तो उन्होंने इस बात की पुष्टि की है, जिसमें सबसे पहले तो उन्होंने अमेरिका की बात की है, जहाँ पर उन्होंने बताया है कि जो अमेरिका है तो वो अब अपनी जो सबसे ज़्यादा प्राइम और साथ में क्रिटिकल टेक्नोलॉजी है उसे भी देने के लिए तैयार है। और हाल ही में आप सबको पता है कि पाकिस्तान के लिए अमेरिका ने लगभग 450 मिलियन यूएस डॉलर की जो हेल्प है तो उसे प्रोवाइड कराने का यहाँ पर ऐलान किया है। हालांकि ये जो फंड है ये पाकिस्तान को खुद अपनी जेब से अमेरिका को देने पड़ेंगे, जिसके माध्यम से इनकी जो एफ सिक्सटीन है तो उनको ये फ्लाई कंडीशन में बनाए रख सकेंगे। लेकिन उसके मुकाबले भारत के लिए अमेरिका ने ये जो बड़ा कदम उठाया है तो ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल और साथ में वैल्यू रखता है, जिसमें अमेरिका ने भारत को सबसे पहले तो जेट इंजन को लेकर के जो टेक्नोलॉजी है उसे भी प्रोवाइड कराने की बात कही है। और साथ में ये चाहते हैं कि जीई के जो एफ फोर वन फोर इंजन्स है तो इनको अमेरिका और साथ में भारत दोनों मिलकर के तैयार करें। हालांकि दोस्तों अगर आप मुझसे पूछते हैं तो यहाँ पर अमेरिका के काफ़ी ज़्यादा कम चांसेस है कि हम उनके साथ मिलकर के एक जेट इंजन को बनाएं, क्योंकि अगर आप इनके जीई के एफ फोर वन फोर इंजन को देखते हैं तो ये इंजन ऑलमोस्ट बन करके तैयार है, इसमें डेवलपमेंट के लिए कुछ खास पोटेंशियल नहीं बचा है। लेकिन इसके बाद भी अमेरिका ने यहाँ पर और भी काफ़ी सारी ऐसी टेक्नोलॉजीज है जिनको भारत को प्रोवाइड कराने की बात कही है, जिसमें आप सबको एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए जो ईमाल सिस्टम है उसकी टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाएगी, Drone टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाएगी। और इसी के साथ में हम चाहे तो अमेरिका के साथ डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम और जो न्यूक्लियर रिएक्टर है उनके ऊपर भी बात कर सकते हैं, जिससे कि यहाँ पर भारत को काफ़ी कम समय में लॉन्ग टर्म के लिए जो बेनिफिट है वो इससे मिल सकता है। क्योंकि अगर आप इन सारी टेक्नोलॉजीज़ की बात करते हैं तो इनमें से ज़्यादातर टेक्नोलॉजीज़ को अमेरिका के द्वारा पहले ही हासिल कर लिया जा चुका है। इसके अलावा अमेरिका ने एक और बड़ा कदम ये उठाया है कि ये जो भारत और अमेरिका के बीच में एम क्यू नाइन ड्रोन्स को लेकर के बातचीत चलती आ रही है। तो इसमें भारत का सबसे बड़ा ऑब्जेक्शन पॉइंट ये है कि इन ड्रोन्स की जो कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा है, जिससे कि दोनों देशों के बीच में जो गैप है वो यहाँ पर बढ़ता है इस डील को लेकर के। लेकिन इसके बाद इसी गैप को फिल करने के लिए अमेरिका ने फैसला किया है कि वे भारत को इन ड्रोन्स की जो ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी है उसे भी करने के लिए तैयार है, जिससे कि आप सबको देखने को मिलेगा कि भारत की जो Drone इंडस्ट्री है उसको भी एक काफ़ी ज़्यादा बड़ी मदद और पुश मिल सकता है। तो यहाँ पर ये बात रही अमेरिका की। इसके बाद आप सबको हमारे सेकंड अलाई यानी कि फ्रांस का भी पता होगा, तो उनकी जो फॉरेन मिनिस्टर है तो हाल ही में वो भारत की विजिट के ऊपर आई थी, जहाँ पर उन्होंने भी बड़े ऐलान किए हैं कि वे भारत के साथ में जेट इंजन को बनाने के लिए तैयार है और साथ में जो एस एस एन क्लास की सबमरीन है तो उनको भी फ्रांस भारत को प्रोवाइड करा सकता है। अगर आप जेट इंजन की बात करते हैं तो भारत यहाँ पर फ्रांस के साथ पहले से ही काफ़ी ज़्यादा एडवांस स्टेजेस में है कि हम उनके साथ उनके एम एटी एट के ऊपर बेस्ड एमका के लिए एक नए इंजन को डेवलप करें, जिसको 2028 तक की ये जो टाइमलाइन है इसके बीच में डेवलप कर लिया जाए। इसके बाद में यहाँ पर एस एस एन क्लास की जो सबमरीन है तो उनके लिए भी कुछ बड़ी अनाउंसमेंट को किया गया है। अगर आप इन सबमरीन की बात करते हैं तो ये भारत के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट में से एक रहने वाली है, क्योंकि अभी के लिए भारतीय नौसेना के पास में एक भी एस एस एन क्लास की जो सबमरीन है वो मौजूद नहीं है, जिससे कि हमारे पास काफ़ी ज़्यादा जो बड़ा कैपेबिलिटी गैप है वो यहाँ पर पड़ा है। तो और इस गैप को फिल करने के लिए भारत ने भी ये बड़ा कदम उठाया कि हम जल्द ही छः एस एस एन क्लास की जो सबमरीन है उसे अपने बेड़े में शामिल करेंगे और इससे पहले हम रशिया से एक और जो एस एस एन क्लास की सबमरीन है उसे भारतीय नौसेना के लिए लीज पर ले लेंगे। तो दोस्तों इन सारे डेवलपमेंट्स को लेकर के आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो।